नमस्कार दोस्तों, Exam Conquers चैनल पे आपका स्वागत है। मैं हूं केदारनाथ मिश्रा। दोस्तों, ये समय हमारी daily current affairs की वीडियो का है, तो चलिए 10 और 11 अक्टूबर की महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी खबरों को देख लेते हैं। लेकिन उसके पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि कोई भी नई अपडेट वो सबसे पहले आपको मिले। साथ ही परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण खबरों की जानकारी के लिए और इन तथ्यों की पीडीएफ को पाने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल और WhatsApp Channel भी ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आज के प्रश्नों को शुरू करने से पहले दोस्तों एक बहुत ही दुखद खबर की चर्चा कर लेते हैं। हाल ही में देश ने अपना एक अनमोल रतन खो दिया है। जी हाँ, आप सही समझ रहे हैं, हम रतन टाटा जी की बात कर रहे हैं। बीते 9 अक्टूबर को उनका निधन हो गया है। इस खबर को सुनकर मन बहुत दुखी है। दोस्तों, वो न केवल एक सफल उद्योगपति थे बल्कि देश के स्वाभिमान और सम्मान को हमेशा उन्होंने विश्व स्तर पर बढ़ाया है। दुनिया भर में उन्होंने न केवल अपने कारोबार को बढ़ाया बल्कि अपनी सरलता, सहजता व मानवता के व्यवहार से उन्होंने दुनिया को अपनी तरफ आकर्षित किया। दुनिया भर में वो एक कारोबारी के रूप में कम बल्कि एक अच्छे इंसान के रूप में अधिक प्रसिद्ध, प्रसिद्ध हुए। दोस्तों, आप जानते हैं कि कुछ नामी उद्योगपतियों की जितनी नेटवर्थ है, टाटा ने उससे अधिक धन मानवता के कल्याण के लिए दान कर दिया है। शायद इसीलिए टाटा आज दुनिया की सबसे विश्वसनीय कंपनी है। हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि रतन टाटा जी की आत्मा को अपने चरणों में स्थान दे। तो दोस्तों, चलिए आज की महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी खबरों को शुरू करते हैं। आज की पहली खबर है, वर्ष 2024 का रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार किन शोधकर्ताओं को प्रदान किया गया? तो वो हैं डेविड बेकर, यूएसए के हैं, और डेमिस हसामिस और जॉन एम जम्पर, ये यूके के हैं। ठीक है ना। तो वर्ष 2024 का रसायन का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? डेविड बेकर को दिया गया है और डेमिस हसामिस और जॉन एम जम्पर को दिया गया है। इसमें डेविड बेकर यूएसए के हैं और डेमिस हसामिस और जॉन एम जम्पर यूके के रहने वाले हैं। ठीक है, देखिए इन तीनों को यह पुरस्कार क्यों दिया गया है? तो यह प्रोटीन साइंस में योगदान के लिए दिया गया है। ठीक है ना, इन तीनों को प्रोटीन साइंस में योगदान के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। अगला महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। देखिए, डब्ल्यू एच ओ ने हाल ही में भारत को किस बीमारी के उन्मूलन के लिए सम्मानित किया है? तो WHO ने सम्मानित किया है ट्रैकोमा के उन्मूलन के लिए, ठीक है ना। WHO ने भारत को किस बीमारी के उन्मूलन के लिए सम्मानित किया है? तो ट्रैकोमा के उन्मूलन के लिए, ठीक। ट्रैकोमा दोस्तों एक आंखों से संबंधित बीमारी है, इससे आंखों से लगातार पानी गिरने लगता है और धीरे धीरे आंखें सूखने लगती हैं। अगर इसकी सही से देखभाल नहीं हुई तो अंधा होने का खतरा बहुत रहता है, ठीक है। तो WHO ने इस बीमारी के उन्मूलन के लिए भारत को सम्मानित किया है। और देखिए ट्रैकोमा क्यों होता है, यह क्लैमाइडिया ट्रैकोमेटिस बैक्टीरिया से होने वाली आंख से संबंधित बीमारी है, ठीक है ना। यह महत्वपूर्ण तथ्य है, क्लैमाइडिया ट्रैकोमेटिस बैक्टीरिया से होने वाली आंख से संबंधित बीमारी है क्या? ट्रैकोमा। ट्रैकोमा में भारत जो है, भारत में ट्रैकोमा बीमारी का उन्मूलन हो गया है, ठीक है ना। चलिए अगला महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। केंद्रीय कैबिनेट ने किस स्थान पर नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स के विकास को मंजूरी दी है? तो कहाँ मंजूरी दिया है? लोथल, गुजरात में, ठीक है ना। केंद्रीय कैबिनेट ने अभी हाल ही में नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स के विकास को मंजूरी दिया है, कहाँ? लोथल, गुजरात में। यह इंपॉर्टेंट तथ्य है और यह आने वाली परीक्षाओं में जरूर पूछा जाएगा, ठीक है ना। नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स यह लोथल गुजरात में इसके निर्माण की मंजूरी केंद्रीय कैबिनेट ने दिया है, ठीक है ना। अगला महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। हाल ही में इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्किल का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर किया है? किसका उद्घाटन? इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्किल, ठीक है ना, इसको याद रखिएगा। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्किल का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर किया है? तो मुंबई में किया है, ठीक है ना, मुंबई में किया है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्किल का उद्घाटन, ठीक है। और सबसे महत्वपूर्ण बात है, देखिए इसकी विशेषता क्या है, इसे Tata education and development trust के साथ मिलकर बनाया गया है। Tata education and development trust के साथ मिलकर इसे बनाया गया है और इसका उद्देश्य है ऐसे छात्रों और कामगारों को तैयार करना जो सीधे इंडस्ट्री में काम करने के लिए सक्षम हो, ठीक है। तो ऐसे छात्रों और कामगारों को ट्रेनिंग दी जाएगी वैज्ञानिक तरीके से और हाईटेक तरीके से उनकी ट्रेनिंग होगी और जो यहाँ से निकलेगा वो सीधे कंपनी में जाएगा, सीधे फैक्ट्री में जाएगा, फिर उसको ट्रेनिंग की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ऐसे संसाधनों के द्वारा उसकी ट्रेनिंग कराई जाएगी, उसे ऐसा तैयार किया जाएगा कि जो जिस ट्रेड में तैयारी करेगा, जो जिस ट्रेड की मतलब जिसमें एडमिशन होगा जिसका, वो वहां से निकलेगा और उस ट्रेड के लिए सीधे कंपनी में चला जाएगा। तो Tata education and development trust के सहयोग से यह कार्यक्रम शुरू किया जा रहा है। तो आप इसे याद रखिएगा कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्किल का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पे किया है? मुंबई में किया है और इसे Tata education and development trust के साथ मिलकर बनाया गया है और इसका उद्देश्य है ऐसे कामगारों को तैयार करना जो सीधे इंडस्ट्री में काम करने के लिए सक्षम हों।
अगला महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। देखिए, ट्यूनीशिया के नए राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? कहाँ के? ट्यूनीशिया के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं के सैयद। ठीक है, के सैयद को ट्यूनीशिया का नया राष्ट्रपति चुना गया है और यह दूसरी बार ट्यूनीशिया के राष्ट्रपति बने हैं। ये सबसे पहले 2019 में ट्यूनीशिया के राष्ट्रपति बने थे। ठीक है, तो ट्यूनीशिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? के सैयद। अगला महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। देखिए, केंद्र सरकार ने हाल ही में कैमूर वन्यजीव अभयारण्य को टाइगर रिजर्व के रूप में विकसित करने की मंजूरी दी है। यह किस राज्य में है? ठीक है, प्रश्न को फिर से ध्यान से सुनिए। हाल ही में कैमूर वन्यजीव अभयारण्य अभयारण्य को टाइगर रिजर्व के रूप में विकसित करने की मंजूरी केंद्र सरकार ने दी है। यह किस राज्य में स्थित है? तो यह है बिहार में स्थित। ठीक है, कैमूर वन्यजीव अभयारण्य बिहार में स्थित है और इसे जो है केंद्र सरकार ने टाइगर रिजर्व के रूप में विकसित करने की मंजूरी दी है। ठीक है, ये महत्वपूर्ण तथ्य है। साथ ही यह बिहार स्पेशल के लिए ही, मतलब bpsc के लिए भी यह बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है ना। अगला महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। देखिए, हाल ही में दिवंगत रतन टाटा जी को किस वर्ष पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था? तो इन्हें वर्ष 2008 में सम्मानित किया था पद्म विभूषण से। ठीक है ना। तो रतन टाटा जी को किस वर्ष पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था? तो 2008 में। ठीक है, अगला महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। देखिए, इसका इसमें कुछ और तथ्य जोड़ लेते हैं। रतन टाटा जी 1991 से 2012 तक ये टाटा ग्रुप और टाटा सन्स के अध्यक्ष थे। इस तथ्य को याद रखिएगा। यह पूछा जा सकता है कि कब से कब तक वो टाटा सन्स के अध्यक्ष थे। तो 1991 से लेकर 2012 तक ये टाटा ग्रुप और टाटा सन्स के अध्यक्ष थे। ठीक है, अगला महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। देखिए, वर्ष 2024 का अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस किस तिथि को मनाया गया? तो 11 अक्टूबर को। ठीक है ना, 11 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में मनाया जाता है। और वर्ष 2024 की थीम थी girls vision for the future. ठीक है, girls vision for the future यह थीम है और अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस को 11 अक्टूबर को मनाया गया है। ठीक है ना। अगला पॉइंट है, कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना में, कहा? कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना में आयोजित एशियन टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2024 में भारतीय महिला टीम ने कौन सा पदक जीता? तो भारतीय महिला टीम ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, उप विजेता रही दक्षिण कोरिया की टीम। ठीक है ना। अब देखिए, इसमें दो प्रश्न बनते हैं। पहला बनेगा, कि कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना में आयोजित, अब देखिए पूछा जाएगा कि एशियन टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2024 का आयोजन कहाँ किया गया, तो वह अस्ताना में किया गया जो कजाकिस्तान की राजधानी है, ठीक है ना। तो एक तथ्य ये हो गया। दूसरा महत्वपूर्ण तथ्य है कि भारतीय महिला टीम ने कौन सा पदक जीता, तो भारतीय महिला टीम ने ब्रॉन्ज पदक जीता। इसमें तीसरा है कि किस टीम को हराया, तो इसकी उपविजेता टीम दक्षिण कोरिया, मतलब भारत ने दक्षिण कोरिया को हरा करके ब्रॉन्ज मेडल जीता है, ठीक है ना। तो ये तीनों तथ्य याद रखिएगा, संभावित परीक्षाओं के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है ना। अगला महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं, वर्ष 2024 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? वर्ष 2024 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? तो हैन कांग को दिया गया है, ठीक है ना। तो वर्ष 2024 का साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? हैन कांग को दिया गया है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। देखिए हाल ही में प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी राफेल नडाल ने संन्यास की घोषणा कर दी है, वह किस देश से संबंधित है, ठीक है ना। तो राफेल नडाल का आपने नाम बहुत सुना होगा। तो हाल ही में प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी राफेल नडाल ने संन्यास की घोषणा की है और वह स्पेन से संबंधित है, ठीक है ना। प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी राफेल नडाल ने संन्यास की घोषणा की और वह स्पेन से संबंधित है। अभी स्पेन में डेविस कप होने वाला है, उन्होंने कहा है कि डेविस कप के समाप्ति के बाद वो उसी के साथ ही अपना संन्यास ले लेंगे, ठीक। तो यह इंपॉर्टेंट है। अब देखिए राफेल नडाल ने अभी तक टेनिस कैरियर उनका क्या रहा है देख लेते हैं। तो राफेल नडाल ने अपने टेनिस कैरियर में कुल 22 ग्रैंड स्लैम खिताब अपने नाम किया है। इसमें दो ऑस्ट्रेलियन ओपन, चौदह फ्रेंच ओपन और दो विंबलडन ओपन और चार यूएस ओपन के खिताब शामिल हैं, ठीक है ना। तो अगर पूछा जाए कि राफेल नडाल ने कुल कितने पदक जीते हैं अब तक, तो 22 ग्रैंड स्लैम खिताब उन्होंने जीता है, जिसमें से दो ऑस्ट्रेलियन ओपन है, चौदह फ्रेंच ओपन है, दो विंबलडन ओपन है और चार यूएस ओपन है। इसमें एक चीज और इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा उन्होंने फ्रेंच ओपन का पदक जीता है, ठीक है ना। चलिए अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। देखिए लूपेक्स चंद्र मिशन किन दो देशों की संयुक्त परियोजना है? क्या लूपेक्स चंद्र मिशन किन दो देशों की संयुक्त परियोजना है? तो यह है भारत और जापान की, ठीक है ना। लूपेक्स चंद्र मिशन दो देशों की संयुक्त परियोजना है, किसकी? भारत और जापान की। याद रखिएगा, यह पूछा जा सकता है कि लूपेक्स किससे संबंधित है, तो लूपेक्स है चंद्र मिशन है ये, ठीक है ना। यह चंद्रमा से संबंध में रिसर्च करने के लिए यह मिशन बनाया गया है और यह भारत और जापान का संयुक्त मिशन है। यह जापान की स्पेस एजेंसी जाक्सा और भारत की स्पेस एजेंसी इसरो का संयुक्त मिशन है और इसे वर्ष 2025 में लॉन्च किए जाने की योजना है, ठीक है। तो ल्यूपेक्स चंद्र मिशन यह जो है भारत और जापान की संयुक्त परियोजना है, ठीक है ना।
अगला महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। देखिए, हाल ही में हिमाचल प्रदेश की सरकार द्वारा संकल्प पहल की शुरुआत की गई है। किस पहल की? संकल्प पहल। किस सरकार द्वारा? हिमाचल प्रदेश की सरकार द्वारा, ठीक है ना। यह किससे संबंधित है? तो संकल्प पहल नशीली दवाओं की तस्करी को रोकने से संबंधित है, ठीक है ना। तो हिमाचल प्रदेश की सरकार ने संकल्प पहल की शुरुआत की है और यह नशीली दवाओं की तस्करी को रोकने के लिए इस पहल की शुरुआत की गई है। दोस्तों, इस समय देश में नशीले पदार्थों की तस्करी एक बहुत बड़ी समस्या के रूप में उभर के आया है, जो हमारे युवाओं को लगातार बर्बाद करता जा रहा है, उन्हें नशीला बनाता जा रहा है। तो सरकारें इसके लिए विभिन्न तरह के प्रयास कर रही हैं। उसी में हिमाचल प्रदेश की सरकार ने संकल्प पहल की शुरुआत की है और जिसका उद्देश्य नशीली दवाओं की तस्करी को रोकने से है, ठीक है ना। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। हाल ही में श्रीलंका क्रिकेट टीम का मुख्य कोच किसे नियुक्त किया गया है? तो श्रीलंका क्रिकेट टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया है सनत जयसूर्या को। ये इंपॉर्टेंट है, आप इनके बारे में जानते होंगे। सनत जयसूर्या जो है एक धाकड़ बल्लेबाज रहे हैं और इन्हें जो ये श्रीलंका के कप्तान भी रहे हैं। तो श्रीलंका टीम का, क्रिकेट टीम का मुख्य कोच सनत जयसूर्या को नियुक्त किया गया है। इंपॉर्टेंट है, इसे याद रख लीजिएगा अथवा नोट कर लीजिएगा। और अगर आप इन तथ्यों को नोट न कर पाए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल और WhatsApp Channel ज्वाइन कर लीजिए, वहां इन तथ्यों की पीडीएफ पड़ी है, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। हाल ही में बीसीसीआई ने अपनी एंटी करप्शन यूनिट का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? तो बीसीसीआई ने अपनी एंटी करप्शन यूनिट का नया अध्यक्ष नियुक्त किया है शरद कुमार को, ठीक है ना। बीसीसीआई ने अपनी एंटी करप्शन यूनिट का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? शरद कुमार को नियुक्त किया है, याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, रतन टाटा जी के सम्मान में किस सरकार ने एक डाक कवर जारी किया? बहुत इंपॉर्टेंट है। रतन टाटा जी के सम्मान में किस राज्य सरकार ने एक डाक कवर जारी किया है? तो वह जारी किया है बिहार सरकार ने। तो यह याद रखिएगा, bpsc के परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, bpsc के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या है, रतन टाटा जी के सम्मान में किस राज्य सरकार ने एक डाक कवर जारी किया है? तो बिहार सरकार ने एक डाक कवर जारी किया गया है बिहार सरकार द्वारा। वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। अगला महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। देखिए, प्रधानमंत्री मोदी जी उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर एक विश्व स्तरीय स्टेडियम का उद्घाटन करने वाले हैं? तो वह करने वाले हैं वाराणसी में, ठीक है।
वाराणसी में प्रधानमंत्री मोदी जी जो है एक विश्व स्तरीय स्टेडियम का उद्घाटन करने वाले हैं और इस स्टेडियम का नाम है डॉक्टर संपूर्णानंद स्पोर्ट्स स्टेडियम। करीब पंद्रह एकड़ में यह फैला है और सिगरा इलाके में इसका निर्माण हुआ है, ठीक है ना। पंद्रह एकड़ में फैला हुआ है और सिगरा इलाके में इसका निर्माण हुआ है। वाराणसी में एक विश्व स्तरीय स्टेडियम जिसका नाम है डॉक्टर संपूर्णानंद स्पोर्ट्स स्टेडियम, ठीक है ना। हाल ही में मोदी जी इसका उद्घाटन करने वाले हैं। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं, अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहाँ किया जाएगा? अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो देखिए उत्तराखंड में किया जाएगा, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहाँ किया जाएगा? उत्तराखंड में, ठीक है। ये प्रश्न जरूर पूछा जाता है कि राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहाँ किया जाएगा, उनकी संख्या के साथ पूछा जाता है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहाँ किया जाएगा? उत्तराखंड में। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, याद रखिएगा, ठीक है ना। तो दोस्तों ये थे हमारे 10 और 11 अक्टूबर के महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी तथ्य। आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही अगर आप इस चैनल पर नए हैं दोस्तों तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि कोई भी नई अपडेट हो तो वो आपको मिले। साथ ही महत्वपूर्ण परीक्षा उपयोगी खबरों के लिए और इन तथ्यों की पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल और WhatsApp Channel भी ज्वाइन कर लीजिए ताकि आप वहां से इन खबरों की पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों आने वाली परीक्षाओं के लिए आप मेहनत से पढ़ाई करिए, क्योंकि यूपीपीसीएस की परीक्षा और आरओ की परीक्षा की दोनों की तिथियां निर्धारित कर दी गई हैं। यूपीपीसीएस की परीक्षा अब आठ, सात और आठ दिसंबर को होगी। साथ ही आरओ की परीक्षा जो है बाईस और तेईस दिसंबर को आयोजित की जाएगी। तो आप दोनों की परीक्षा की तैयारी में लग जाइए। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए तथ्यों के साथ। तब तक के लिए व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और मेहनत से पढ़ाई जारी रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।